अगर देखा जाए तो जैसे जैसे दिन चढ़ रहा है वैसे वैसे वोटिंग परसेंट जो है वो अच्छा खासा देखने के लिए मिल रहा है। अगर पिछले 5 चरणों की हम बात करें तो 5 चरणों में 60% तक वोटिंग हुई है। अच्छा खासा वोटिंग परसेंट माना जा सकता है, लेकिन उम्मीद इससे ज्यादा थी, लेकिन उतना नहीं हो पाया है। ऐसे में किसकी नैया पार लगेगी, कौन डूबेगा, सबसे बड़ा सवाल यही है। आज छठा चरण है, महज एक चरण बचा है, सातवां चरण जिसको लेकर वोटिंग होगी और आज जो है वो छठे चरण को लेकर वोटिंग हो रही है। ऐसे में सुबह से ही पल पल की अपडेट News World India आप तक पहुंचा रहा है। जो भी महत्वपूर्ण खबर है उस पर नजर लगातार बनी हुई है। दिग्गजों की साख दांव पर है, कौन कौन मैदान में है, कौन कौन से प्रत्याशी ऐसे हैं जो इसका साथ छोड़कर उसके साथ मिले हैं, यानी कि जो दल बदल की राजनीति है वो लगातार देखने के लिए मिली है। तो ऐसे में आज अभी हमारे साथ कुछ वरिष्ठ पत्रकार और कुछ राजनीतिक विशेषज्ञ भी जुड़ने जा रहे हैं, उनसे आपका परिचय कराएंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि छठे चरण में 676 प्रत्याशी जो है वो मैदान में बने हुए हैं और लगातार उनकी किस्मत का फैसला जो है वो आज मतदाता करते हुए नजर आ रहे हैं। बहुत सारे मुद्दे पूर्वांचल में, रोजगार, विकास, स्वास्थ्य, शिक्षा, इसके अलावा छुट्टा जानवर जो सबसे बड़ा मुद्दा उभरा है छठे चरण को लेकर, जो भी जनसभाएं, जो भी रोड शो निकाले गए राजनीतिक पार्टियों द्वारा, उसमें छुट्टा जानवर अहम मुद्दा बनकर उभरा। किसानों की समस्याएं, ये वो मुद्दे हैं जिसको लेकर आज आम जनता जो कि मतदाता के रूप में मतदान केंद्रों तक पहुंच रही है और मतदान कर रही है। तो रत्नाकर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, और रितेश मिश्रा जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं, वो भी वरिष्ठ पत्रकार हैं। सबसे पहले उनका हम रुख करेंगे और सबसे पहले स्वागत करेंगे News World India में। रितेश मिश्रा साहब, छठा चरण है, कई दिग्गजों की साख दांव पर है, कई ऐसे हैं जो एक पार्टी का साथ छोड़कर दूसरी पार्टी में आ गए हैं। योगी आदित्यनाथ गोरखपुर में सबसे चहीते और आज उनकी किस्मत का फैसला भी ईवीएम में कैद हो रहा है। पहली टिप्पणी।
कि गोरखपुर में देखिए, जिस दिन से योगी आदित्यनाथ को प्रत्याशी घोषित किया गया, 15 जनवरी मकर संक्रांति का दिन था, उसी दिन से परिणाम को तो लेके कोई चर्चा होती ही नहीं है।
हम्म
चर्चा सिर्फ इस बात की होती है कि उनके विनिंग विक्ट्री का मार्जिन कितना होगा, और उनकी टीम जो तैयारी में जुटी रही उसका भी फोकस यही रहा कि रिजल्ट तो सबको पता है, कितना अधिक हम वोट पोल करा सकते हैं, एक रिकॉर्ड बनाने का मैसेज पूरे प्रदेश में दे सकते हैं, फोकस इस बात पर रहा है।
हम्म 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 बिल्कुल, और फोकस रहा है। और गोरखपुर के अलावा अगर हम अन्य जिलों की बात करें जहां जहां आज मतदान हो रहा है, वहां पर कुछ ऐसी सीटें भी हैं, कुछ ऐसे दिग्गज भी हैं। देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य की अगर मैं बात करूं तो पहले बसपा में थे, फिर बीजेपी में आ गए, मंत्री पद पर थे, फिर इस्तीफा दे दिया और अब सपा के साथ है। और वहीं जिस सीट से विधायकी करते आए हैं, 3 साल से जीतते आए हैं, वो सीट ही छोड़ दी। डर था इसका मतलब उन्हें।
कहीं ना कहीं मन में संशय उनके रहा, क्योंकि वो 3 बार पडरौना से विधायक रहे और इस चुनाव में अचानक वो फाजिल नगर शिफ्ट हो जाते हैं और समीकरण कुछ ऐसे बदलते हैं कि वहां भी उनकी पोजीशन बहुत सेफ नहीं मानी जा सकती है। कड़ी लड़ाई में फंसे हुए हैं। कारण यह है कि समाजवादी पार्टी के एक वहां पे लोकल अच्छे,
आरोप तो लेकिन बड़े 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 लगा रहे हैं आरोप, तो इन आरोपों का कोई आधार भी है या निराधार है सिर्फ?
देखिए एक्चुअली जब आरोप आप प्रदेश स्तर के लगाते हैं, चुनाव आप एक विधानसभा पे केंद्रित होकर लड़ते हैं, तो स्थानीय स्तर पे उन बड़े आरोपों का मतलब नहीं रह जाता।
जी।
वहां पे तो सिर्फ समीकरण काम आते हैं और समीकरणों की लड़ाई में वो बहुत हद तक घिरे हुए हैं। कारण यह है कि समाजवादी पार्टी में एक नेता हुआ करते थे इलियास अंसारी, वहां के जिलाध्यक्ष भी रहे, वो बीएसपी की तरफ से कैंडिडेट हो गए हैं। और स्वामी प्रसाद मौर्य जिस बिरादरी से आते हैं, जिसका बाहुल्य फाजिल नगर में है, जो सोच के वो उस क्षेत्र में चुनाव लड़ने गए हैं, वहां से ऑलरेडी बीजेपी के विधायक रहे गंगा सिंह कुशवाहा, भाजपा ने उनके बेटे पे दांव खेला है, उनको मैदान में उतारा है। दूसरा, स्वामी प्रसाद मौर्य जिस परंपरागत 3 सीट पे रहे, 3 बार विधायक रहे पडरौना से, वहां के पडरौना स्टेट के रूप में कहे जाने वाले पूर्व केंद्रीय मंत्री आरपीएन सिंह का प्रभाव काफी रहता है।
जी।
तो आरपीएन सिंह ने भी काफी कैंप किया है फाजिल नगर के सीट पे, जहां से स्वामी प्रसाद मौर्य चुनाव मैदान में है। तो कुल मिला के भाजपा की तरफ से तो कड़ी घेराबंदी उनकी राह रोकने के लिए की गई है।
बिल्कुल, यानी ये कहा जा सकता है कि आरोप भले ही कितने मर्जी लगा लें, लेकिन उन पर धब्बा तो ये लग ही जाएगा कि ये एक जगह नहीं टिक सकते, इन्हें चाहिए बदल बदल के राजनीति करना, ये आरोप तो उन पर लगा रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल, ये सिर्फ स्वामी प्रसाद मौर्य की बात नहीं, अन्य क्षेत्रों में जो हम लोगों ने महसूस किया है, जिन लोगों ने ऐन चुनावी वक्त पे पार्टी बदली है, उनको लेके पब्लिक में बहुत अच्छी इमेज डेवलप नहीं हुई है।
बिल्कुल, इसके अलावा देखिए रत्नाकर जी भी हमारे साथ बने हुए हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। रत्नाकर जी, ये जो छठा चरण है इसको आप किस तरह से समझ पा रहे हैं, क्योंकि पूर्वांचल पर दाव खेला जा रहा है।
जी
देखिए, हमने 5 चरण पूरे कर लिए हैं, आज छठा चरण है। 4 चरणों में सपा ये कहती है कि हमें अब जरूरत नहीं है, हमने तो बहुमत हासिल कर लिया है। इसी वजह से ये लग रहा है जिस तरह से सपा सेंधमारी कर रही है पूर्वांचल में, तो बीजेपी और ज्यादा मुखर होकर चुनाव प्रचार कर रही है, ये सपा कहती है।
जी बिल्कुल, आपने बहुत बढ़िया प्रश्न उठाया। जो इसके पहले के 4 चरण हुए, जिसमें सपा और उसके गठबंधन ने बार बार इस बात को उठाया कि हम यहाँ से चुनाव को बहुत हद तक अपने हाथ में मैनेज कर चुके हैं, लेकिन वही भाजपा का अपना दावा रहा है कि पहला चरण जो कि मुख्य रूप से जाटों के इलाके में था और किसानों के लंबे आंदोलन के बाद की स्थितियां थी, लेकिन भाजपा ने जिस तरीके से अपना एक दम बनाया कि यहाँ से कम से कम हम 40 सीटें जीतेंगे, तो कहीं ना कहीं जो वोट मैनेजमेंट की बात होती है, नाराजगी एक महीने पहले किसान आंदोलन को लेकर थी और उस किसान आंदोलन के बाद भाजपा को इसे मैनेज करने का एक समय मिला।
हम्म हम्म हम्म
दूसरी तरफ भाजपा ने टोटल फोकस किया कि सपा के उस चरित्र को उजागर किया जाए जिसमें उस पर यह आरोप लगता था कि यह एक जाति विशेष की पार्टी है जो सत्ता में आने के बाद दंगे या दबंगई, जिसको कभी कभी गुंडई का भी शब्द इस्तेमाल करते हैं, और उन्होंने उनकी लाल टोपी को रेड अलर्ट के रूप में इस तरह से परिभाषित किया कि यह एक बड़ा मुद्दा बनता चला गया।